प्रेज लौड जै मसी की मेरे प्रिये बाई वेनों आप सबी को प्रॉप येश्य मसी के नाम से मैं बदाई देता हूं और स्वागत करता हूं हमारे इस live program comments के जवाब आपका मैं एक बार येश्य मसी के नाम से स्वागत करता हूं प्रेज बाई वेनों आप सबी से मिलने में मुझे बहुत खोशी है क्योंकि परमेश्वर का वचन यही कहता है कि हम सात में रहकर fellowship करें और सात में परमेश्वर को हम गयराई से जाने भाई एक साथ मिल कर रहना कितना अच्छा है हाँ मेरे प्रिय बाई बिनो आप से जुडने के लिए परमेश्वर ने आज शाम को भी अनुग्र किया है इस लाइब प्रोग्राम के द्वारा इसलिए मैं अपने प्रभु परमेशर को धन्यवाद कहना चाहूंगा और ये एक छोटा सा अपडेट में देना चाहूंगा जिस प्रकर आप जानते हैं हमारा लाइब शोओ योजवली जो है यूटूब पर होता है लेकिन आज कुछ कारण के वज़े से हम यूटूब पर नहीं कर रहे हैं क्योंकि false strike आने के वज़े से हमारा यूटूब का live stream जो है कुछ महीनों के लिए उन्होंने बैन करके रखा है हमने उनसे request किया है, appeal किया है, प्रातना कीजिए कि हमारा appeal accept हो जाए, क्योंकि कोई भी हम harmful content वगर upload नहीं करते हैं, तो वो appeal के लिए आप प्रातना कर लिजिए कि 2-3 दिन में वो bang हट जाए, ताकि हमारा सच्चाई का सामना comments के जवाब बे ही चक चलते जाए, इस समय में आप हमें help कर सकते हैं, किस प्रकार, जबी भी हम कोई भी वीडियो upload करते हैं, YouTube पर उसे आप download कर लिजिए, save कर लिजिए, या फिर आप उन वीडियो को जो है, share जादा कीजिए और like कीजिए, क्योंकि जितना आप उनको like करते हैं, उतना positive rating मिलती है, तो हमारा वीडियो safe रहेग और ऐसा कोई issue नहीं है, तो चली एक छोड़ा सा प्रातना करते हैं, और इस program को हम चालू करते हैं, प्रभू परमेश्योर में आपको धनेवास तूति करना चाहूँगा, ये शाम के समय आपके चरणों में आकर, आपसे बाते करने के लिए, और आपके वचनों के गहराई क जानने के लिए, आपने हमें मदद किया है, इसके लिए हम आपको धनेवाद करते हैं, प्रभू ये comments के जवाब के program में, जितने लोग हमसे जुड़ रहे हैं, उन सभी को आप आशिश कीजिए, क्योंकि आपके वचन के द्वारा जो प्रभू रोशनी मिलती है, और इंसान के जीवन बदलती है, प्रभू इसकारे करम के द्वारा जो लोग सवालों के साथ आ रहे हैं, वो जवाब पाने के लिए आप मदद कीजिए, जो सवाल पूछ रहे हैं, उनके दिलों में काम कीजिए, जो mocking, इस attitude से पूछ रहे हैं, पवित्रा आत्मा उनके साथ बाते कीज कीजिए, उनके दिलों में क्रिया कीजिए, ताकि वो सवाल पूछने के साथ-साथ जवाब को सुनकर अपने जीवन को आपके हवाले सौब दे, आगे का समय आपके चरनों में सौबते हैं, कोई भी टेकनिकल डिफिकल्टी ना आए, वैसे आप हमें संभालने के लिए हम प पूछ सकते हैं, और आपके सवालों को शॉट रखिए, वचनों को कोट कर रहें, तो शॉट में रखिए ताकि वो कमेंट को में रीड कर सकता हूँ, और पहचान सकता हूँ, जान सकता हूँ कि आपका सवाल क्या है, और मुझे भी जवाब देने में आसानी होगी, तो चलि पहले ये कारेकरम में कुछ सवालों को लेने से पहले मैं कुछ वचन को जो है मैं बाइबल से पढ़ना चाहूँगा क्योंकि ये वचन बहुत जरूरी है आज मैं सब को बताना चाहूँगा कि कलीशिया बहुत ही बुरे परिस्तिती में है क्योंकि कलीशिया मुख्य जो बात है उस बात पर focus नहीं कर रही है और इस बात को मैं बार बार दोहराओंगा और हमेशा दोराते रहूंगा कुछ लोग कहेंगे कि भाई बस करो हम बोरो गए हैं लेकिन मैं लगातर इस बात को दोराते आओंगा क्योंकि पिछले 2000 साल से यही बात को दोहरानी की जरूते की कलीसिया जाग जा, कलीसिया सतर्क रह, कलीसिया सावधान रह, क्योंकि शैतान अच्छे से जानता है कि मैं कलीसिया के विरुद खड़े रहकर जितना डैमेज, जितना तकलीफे ला सकता हूं, उससे भी अधिक, मैं कलीसिया में जुड़ या फिर अनुभव नहीं कहूंगा, एक अच्छा तरीका ये होता है, किसी व्यक्ति के साथ आप ज्यादा समय बिताएं, उनको भरोसा दिलाएं, और अचानक से एक दिन जो है, आप उनका भरोसा तोड़ दें, और उस समय में, यदि आप उस धोके में फस गई हो, या तो और शारिक क्रूब में जो है, कमजोर बना देती है, और ये पंथ आज कलीसियाओं में यही कर रही है, हाँ मेरे प्रिये भाई बनो, आज पंथ जो है, कलीसियाओं में बढ़ती जा रही है, माता यरुशले, यहोवास विटनेसेस, चमक्ति पूर्वी बिजली, हाँ ये ए इस पंत को जो है, बैन करके रखाए, बहुत ही हानी का रखपंत है, आज शाम को भी हमारे कलीसिया के एक मेंबर के घर पे एक ग्रूप आये थे, तो उन्होंने मुझे फून किया, तो मैं वहाँ पर जैसे तुरंट पहुचा, वहाँ पर मैंने एक व्यक्ति को देखा, जो इंग्लिश ही बोल रहा था, हिंदी नहीं बोल रहा था, टिपिकल कोरियन लग रहा था, तो मैंने उनसे इंग्लिश में बात करना शुरू किया, तो उन्होंने बताए कि मैं शिलॉंक का हूँ, और वो माता येरुशिलेम को मानते हैं, मैं उनके साथ लगबग आदा गंट इतना भी वचन उनको समझाए, वो उस बात के उपर गौड नहीं कर रहे थे, वो स्तरी ने तो इतना कहा कि तुम बाइबल के वचन को बहुत खीच रहे हो, बाइबल के वचन को इतना तुम स्ट्रेच कर रहे हो, तुम्हारी योग्यता नहीं है, ऐसे उस बहन ने कहा, मैं जी, हैंडल करना है, उनको घर पे बुलाइए, बात कीजिए, उनको घर से भगाईए, मत ऐसे सजेशन से दूर रहिए, कि उनके आने पर दर्वाजा पटक दीजिए, उनको घर पे आने दीजिए, क्योंकि उन्हें भी येश्व मसी की ज़रूरत है, पहला युहन्ना, तीसरा अध्याय, सात्वा वचन, मैं आपको पढ़कर सुनाना चाहूंगा, ये वचन कहता है, हे बालकों किसी के भर्माने में ना आना, कई बार, न्यू टेस्टमेंट, हमको ये चेतावनी को बार बार, बार बार देती है, कि तुम सावधान रहो, कोलुशिय के किताब, दूसरा अध्याय, 18 वचन, ये सारे वार्निंग्स को कलीशिया कितना सीरिस ले रही है, ये मैं नहीं जानता मेरे प्रियवाई वेन हो, क्यों कि ये सारे चीजों को कलीशिया सीरिसली ली होती, तो आज उस पंध में, बहुत सारे लोग फसे नहीं होते, 7 लाख, 8 लाख, 9 लाग, य कहां से आए ये हिंदु मुसल्मान convert नहीं हुए Christianity में ये वही है जो एक बार सत्य में थे लेकिन ऐसे भर्माने वाली बात में आकर उन्होंने अपने जिंदगी को जो है बरबाद करना शुरू कर दिया है और ये पंत जो है बहुत हानिकारक है इन पंतों से आपको सावधान रहना है कुछ लोग कहेंगे कि भाई आप पंत पंत कहते हो वीडियो अप्लोड नहीं करते हो हम कुछ कारण वर्षिस वीडियो को अप्लोड नहीं कर रहे है हम करेंगे आने वाले दिनों में लेकिन हम मीनवाइल चाहते हैं कि कलीसिया जागे कलीसिया औरगनाईस करें मीटिंग्स कलीसिया सिक्षाओं में ध्यान दे कलीसिया जाग जाओ मेरा हाथ जोड के आपसे विंती है कृपा करके जाग जाओ जो कलीसिया मुंबई में है वो विशेस करकर जागे क्योंकि मुंबई में ये 3G से फैल रही है नेपाल में ये ज़्यादा फैल रही है माता यरुशिलेम की कर्ड मुंबई में आने वाले 24 तारीक को हम एक मीटिंग और्गनाइस कर रहे हैं माता यरुशिलेम के सवालों का जवाब देने के लिए उसका डीटेल्स फेस्बूक हम जल्द अपलोड करेंगे आप फॉलो करते रहे हैं तो मेरे प्रिय भाई बैन वचन सफाई से कहता है हे भालकों तुम सावधान रहो और हर किसी के भर्माने वाले बात में ना हो अभिशेक मसी पूछते हैं क्या लेडिस चर्च में उपदेश दे सकती है अभिशेक का सवाल है क्या लेडिस चर्च में उपदेश दे सकती है इसके उपर मैंने काफी बार response दिया है हमारे live show सच्चाई का सामने में भी और comments के जवाद इस program में भी जब भी बात आती है क्या महिलाएं सेवा कर सकती है तो जवाब ये है हाँ वो सेवा कर सकती है अब सवाल ये आता है क्या महिलाएं कलीसिया में उपदेश कर सकती है तो हमें Bible को समझना बहुत ज़रूरी है कि कलीसिया में परमेश्वर ने एक नियम रखा है और हमारा परमेश और ऐसे ही साधरन रूप में काम करने वाला परमेश और नहीं है, हमारा परमेश और हर एक कार्य नियम अनुसार एक फॉर्मेट के रूप में करते हैं, सुरिष्टी को भी जो है उन्होंने एक फॉर्मेट में बनाया, पहले आदम को बनाया, फिर हवा को ब प्रचार करने का जो अधिकार है Bible महिलाओं को नहीं देती है कुछ लोग इस बात को सुनकर हैरान हो जाते हैं और कहते हैं ऐसे कैसे हो सकता है कि Bible पुरुशों के लिए है Bible पुरुशों के लिए नहीं है आपको समझना है कि Bible roles and responsibilities जिम्मदारियों को जो है देती है Bible में ये जो कलिस्या में authority के साथ प्रचार करने का अधिकार जो है responsibility जिम्मदारी पुरुशों को दी गई है स्रियों को नहीं तो इसका मतलब ये नहीं कि स्रिया सेवा नहीं कर सकती हैं इस्त्रिया सेवा कर सकती हैं, कहां सेवा कर सकती हैं, वो संडे क्लास चला सकती हैं, बच्चों के बीच में, महिलाओ के बीच में वो प्रचार कर सकती हैं, लेकिन पुरुशों के मंडली में और एक कलीसिया में वो उपदेश नहीं करना चाहिए करके बाइबल कहती हैं, और क यह सिर्फ महिलाओं को नहीं कह रहा हूं, पुरुशों को भी कह रहा हूं, स्टेज पर आकर सामने खड़े रहकर प्रचार करना, उपदेश करना ही सेवा नहीं है, सेवा यह है कि आप कहीं पर भी हो, अपने तोर पर परमेश्वर के लिए कारे करें, तो क्या महिलाओं पच्चों की सिक्षा में, लेकिन एक कॉंग्रेगेशन में, साधरन कलीशिया में, जब पुरुशों की उपस्तिती होती है, अथॉरिटेटिवली उनको प्रचार करने का अधिकार बाइबल नहीं देता है, और महिलाओं का जो स्पेशल स्तान है बाइबल में, वो कोई और शास्त्र नहीं दे सकता है, क्योंकि क्रिस्टियानिटी का बुनियाद क्या है, पॉल कहते हैं, यदि मसी मरो हो मैंसे जी नहीं उठा होता, तो हमारा विश्वास व्यर्त है, तो ऐसे विश्वास का जो बुनियाद है, वो बुनियाद के गवाही को देने के लिए, येश्य मसी के पुनर उतन का पहला गवाई इन महिलाओं ने दिया उस situation में जहां पर महिलाओं की गवाई कोई उतना आदर नहीं करता था उस community में तो इतना आदर महिलाओं को Bible देती है तीमती जो है उनके घरों की स्त्रीयों से जो है वो सिक्षित थे अपने बालकपन थे तो यह हमको जानना ज़रूरे की Bible roles and responsibility में फरक देती है essence और स्वरूप में नहीं तो कुछ लोग वचनों को लेकर आएंगे मसी में हम ना यहूदी हैं ना युनानी हैं ना अमस्त्री हैं ना पुरुष हैं वो चर्च के responsibility को बारे में नहीं बात कर रही हैं वो वचन स्वरूप तत्व नेचर और essence के बारे में बात कर रहे हैं equality in image जिस image में परमेशों ने हमें बनाया उसके बारे में बात कर रही हैं तो यह सवाल को ध्यान से आप समझेए emotional होकर समझेंगे तो कहीं पर भी हम नहीं जा रहे हैं चलिए अगले comment क्योंड चलते है I think अभी फिलाल सब सही है Yes, all, okay Wonderful, तो चलिए मैं भी खुच चेक कर लेता हूँ Okay, great चलिए अगले comment क्योंड चलते है अतुल जुमबारे पूछते हैं Bible history के बारे में बताईए Bible history के बारे में बहुत सारी किताबे हैं आप किस particular history के बारे में बात करें अगर आप chronology के बारे में बात करें हैं या फिल church history के बारे में बात करें तो church history से related आप कुछ किताबे खरीद सकते हैं और वो किताबों के बारे में आप details जानना चाहते हैं, तो हमें message कीजिए, वो हम details आपको share करेंगे, आप online order कीजिए, उसको खरी दिये और पढ़िये. Roshan Maharana पूछते हैं, is it necessary to be baptized for partaking in holy communion? Kindly give some references from the Bible for your explanation. Roshan पूछते हैं, क्या ये ज़रूरी है, बबतिस्मा लेना, holy communion में भाग लेने के लिए? तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों का confusion यहाँ पर यह आता है, ये जो चेले हैं, उनको तो पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा के नाम से बबतिस्मा नहीं दिया, वो लोग holy communion लेते हैं, वो रोटी तोडने के उसमें भाग ले रहे हैं, आपको कुछ चीजें जो है, context में समझना बहुत जरूरी है, ये जो मसी के दिनों में, चेलों को बबतिस्मा देना, और रोटी तोडना, और पवित्र आत्मा का उंदेला जाना, वो different context है, और आज, ये जो मसी के उठाए ज बढ़ते हैं, मैं आपको उस वच्चन को भी जो है, निकाल के देना चाहूंगा, जैसे आपने वो वच्चन को पूछा, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ, वच्चन को निकालने के लिए आप बने रही हैं, हमारे साथ, आप मत्य के किताब 28 वच्चन में जाएंगे, तो सबसे पहला, सबसे पहला requirement है, मसी परिवार में एंटर करने के लिए, कि आप येश्य मसी को अपना उधार करता माने, येश्य मसी को उधार करता मानने के साथ साथ, आपका उधार का आश्वासन तो मिल गया, बप्तिजमा लेने से आपका उधार होना नहीं होना, उससे कोई फरक नहीं है, लेकिन बप्तिजमा येश्य मसी ने लेने को कहा, इस मैं मसी हूँ, जब आप मसी बनते हैं, तो आप मसी परिवार में आएंगे, जब आप मसी परिवार में आते हैं, तो उस मसी परिवार में होने वाले क्रियाओं में जो है, आप भाग ले सकते हैं, जिसमें रोटी तोड़ना है, जिसमें वचनों को समझना, मेल मिलाप करना, य आपको identify करने का और मसी परिवार में identify करने के बाद आप देखेंगे प्रेजितों की किताब दूसरा अध्याय 46 वे वचन में अगर वो वचन को पढ़ेंगे तो मैं आपके लिए वो निकाल कर पढ़ना चाहता हूं आप बने रही हैं हमारे साथ प्रेजितों के काम दूसरा अध्याय 46 से हम पढ़ेंगे दूसरा अध्याय हम पढ़ेंगे 47 नहीं वन सेकेड प्रेजितों के काम दूसरा अध्याय 46 और वे प्रती दिन एक मन होकर मंदीर में इखटे होते थे और घर कर रोटी तोड़ते हुए आनंद और मन की सीधाई से बोजन किया करते थे और परमेश्युर की स्थूती करते थे और ओके सॉरी वन सेकेड मैं आपको जो वचन मैं देना चाहना हूं व उपर नीचे पढ़ लिए एक सेकन्द आप पढ़ सकते हैं चालिसवे वचन से आप पढ़िये दूसरा अध्याय के चालिसवे वचन से उसने बहुत सारे बातों में भी गवाई दे दे कर समझाया कि अपने आपको इस टेड़ी जाती से बचाओ जिन्हों ने उसका वचन ग्रहन किया उन्होंने बप्तिस्मा लिया और उसी दिन 3000 मनुष्य के लगबग उनमें मिल गए आप यहाँ पर आपको सीक्वेंस ध्यान में देना बहुत जरूरी है चालिसवे वचन में वहाँ पर उनको वार्निंग दिया जा रहा है कि तुम इस टेड़ी जाती से अपने आपको बचाओ और उसके बाद क्या कहा जा रहा है कि जो जो लोगों ने उनके वचन को ग्रहन किया तो मतलब पहला यह समझना है कि हम टेड़ी जाती में हैं दूसरा स्टेप वचन को ग्रहन करना है मतलब येश्व मसी को उद्धार करता मानना है कि मैं पापी हूं मुझे उद्धार करता में और प्रातना करने में लवलीन रहें तो यहां पर आप साथ कार्या देख रहे हो सबसे पहला आप ये समझो कि आप टेड़ी जाती में हो आपको उधार करता की जरूरत है और उस वचन को ग्रहन करो की ये शुमसी आपको उधार देता है फिर आपको 32 मा लेना है फिर उसक मतलब ये बाइबल कुछ लोग अपने आपको प्रेवित बना लेते हैं आप पोस्तल ये बाइबल तो प्रेवितों कि Srik에서 में यानि कि बाइबल के वचन में रहना है संगती बनाना है रोटी बनाना है तो रोटी बने के पहले प्रभु बोज़् होली कम्यूने लेने से पह कहते हैं कंपल सरी है क्या बप्तिस्मा लेना क्या मैं नरक में चले जाओंगा नहीं लूँगा बाइबल बप्तिस्मा को क्राइटेरिया नहीं रखती है स्वर्ग और नरक के लिए लेकिन ये शुमसी ने बोला तो उसका आधर करके हमें फॉलो करना बहुत सरूरी है आई होप मैंने आपके सवाल का जवाब दिया है नहीं दिया है तो आप और रिसर्च कीजिए और जानने की कोशिश कीजिए प्रभव आपको आशिश करे प्रेजितों के काम दुसरा अध्याय वज़न 40 से लेकर 47 तक आप पड़ सकते हैं सुरेंद्र कुमार कहते हैं क्या आजकल जो क्रिस्टियन अन्य धर्मों को एक्सपोस करते हैं क्या जीजस ने ऐसे कहा था कि एक्सपोस करियो करियो तिपिकल दिल्ली हाँ जी हम आपको बताएंगे आप ज़रा सुन लीजियो सुन लियो सुरेंद्र कुमार मेरे भाई आप आपको शायद से बाइबल का उतना ज्यान नहीं है तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप बाइबल के कुछ वचनों को पढ़ लीजे जैसे कि आप दूसरा कुरूंतियों के किताब दसवा अध्याए पांचवा वचन अगर आप पढ़ते हैं तो मैं आपके लिए पांचवा वचन यहां पर लिखा है क्योंकि हमारी लडाई के हतियार शारिरिक नहीं है पर गड़ों को धा देने के लिए परमेश्वर के द्वारा सामर्ती है तो हम कलपनाओं को और हर एक उची बात को जो परमेश्वर की पहचान के विरूद उठती है खंडन करते हैं औ हर एक भावना को कैध करके मसी का आग्याकारी बना देते हैं अब बात करते हैं दूसरे रिलीजन के बारे में जो जो रिलीजन ये कहती है कि येश्व मसी खुदा नहीं है वो क्या कह रही है वो ये कह रही है कि हमारा जो कल्पना है वो येशु मसी से उपर है नहीं बाइबल का वचन कहता है कि येशु मसी के उपर कोई भी आर्गुमेंट नहीं है अगर कोई कहेगा कि येशु खुदा नहीं है या फिर अल्ला ही खुदा है या फिर भ्रह्मा ही खुदा है तो हम उन बातों को स्विक कर रहे हैं कि येश्य मसीग खुदा नहीं है लेकिन बाइबल क्या कहती है ऐसे कलपनाओं को कैद करना है हमें शारीरी रूप लड़ाई से नहीं जैसे ये आरे समाज वाले या कुछ लोग वाइलेंस में चले जाता है हम क्रिस्टियन से उपर का वचन पढ़के देखिए वो हमें किस प्रकार की बाते कहती है तो ये जो ऐसे उंची बाते हैं परमेश्य के पहचान के विरुद में येश्य मसी कौन है खुदा है येश्य मसी कौन है उद्धार करता है वही संसार का राजा है वही न्याय करने वाला है यदि उस पहचान के विरुद कोई भी बात उठ उसका खंडन करना मतलब एक्स्पोज करना होता है वही हम कर रहे हैं इट इस कम्प्लीटली बिब्लिकल और इतना ही नहीं आप प्रेरितों के काम 17 वाध्याय जाकर पढ़कर देखिए किस प्रकार प्रेरित पॉल उस 17 अध्याय में जो ग्रीक से उनके साथ जाकर बात कर रहे हैं और बेवियंस किस प्रकार परमेश्र के वचनों को जांच रहें कि पॉल ने जो प्रचार किया वो सही है या नहीं है इमोशन को साइड में रखते हैं वचन को आगे लेकर आते हैं क्योंकि वचन ही जीवन है प्रेज गौड कोई तकलीफ नहीं कोई एरर नहीं हम चलते हैं और मैं सर्प्राइज रूँ और ब्लेस रूँ कि फेस्बुक पर भी लोग हमसे जुड़ रहे हैं आपको प्रभू आशिश करें गौड ब्लेस यू चले आगे चलते हैं अबीशेक मसी थैंक्यू वेरी मच्च समझने के लिए कुछ लोग एमोशनल हो जाते हैं आप समझ गए कि महीलाओं के बारे में जब हम बात करते हैं तो उपदेश कर सकते हैं या सेवा कर सकते हैं यह दो लग बात हो गई अगर सेवा की बात हो रही है खुल कर सेवा का प्रतिक क्रिष्टी पूछते हैं, प्राइस्चित फादर से किया जा सकता है, वो पूछ रहे हैं, यह रोमन कैथलिक का एक ट्रेडिशन है, कि क्या हम फादर से, यानि कि जो रोमन कैथलिक है, उनका ये होता है, आप उनके चर्च में जाओगे, तो एक फादर बैटे वो आपको उस फादर को बताएंगे, और वो फादर आपके लिए प्रातना करेंगे, और आपको कुछ बाते भी बताएंगे, बाइबल इस बारे में क्या कहती है, बाइबल देखे क्या कहती है, पहला तीमती, दूसरा अध्याए, पांचवा वचन, हम चलते हैं, आज मैं थोड़ा समय लेकर वचनों को पढ़ूँगा, खाली रेफरेंस देकर मैं हटूँगा नहीं, पहला तीमती, दूसरा अध्याए, पांचवा वचन, चलिए वचन को पढ़ते हैं, क्योंकि परमेश्वर एक ही है, और परमेश्वर और मनुस्य के बीच में, एक ही मनुस्य है, मतलब यहां पर यह वचन में क्या देखने मिल रहा हैं को, परमेश्वर एक है, परमेश्वर के और मनुस्य के बीच में, मतलब यहां पर परमेश्वर है, यहां पर मनुस्य है, उसके बीच में एक ही बिचवाई है, बिचवाई मतलब मीडियेटर, जो मेरे लि मसी यिशू जो मनुश्य है तो बाईबल हमको कहते है कि हमारा एक ही मीडियेटर है पर्मेश्वर के बीच में वो है येश्व मसी इसलिए युहाना के किताब में बार-बार येश्व मसी कहते है कि जो कुछ तुम मेरे नाम से माँगोगे तुम उसे पाओगे फिर बाद में वो चर्च के फादर, फिर बाद में जो विश्वासी को प्रातना करवाना है, तो विश्वासी प्रातना करता है, वो प्रातना वो फादर सुनते हैं, या फिर वो अंगिकार को वो फादर सुनते हैं, और वो कहता है कि, हे मरियम, या फिर कोई सेंट का नाम ले है बहुत सारे टीचिंग्स पर तो आपको सावधान रहना है कि आप क्या बातों को मान रहे हो कि इन बातों को फॉलो कर रहे हैं दिनेश माइकर पुछते हैं उत्पती से लेकर अब तक कितना साल हुआ दिनेश माइकर इसके दो व्यू है यंग अर्थ creation group एक अलग है और old earth creation group अलग है दोनों अपने अपने points से divided हैं कुछ लोग million years को मानते हैं अर्बो साल हो गए हैं लाखो साल हो गए हैं और young earth creationist मानते हैं कि 6000 साल के आसपास हैं दोनों के लिए solid evidence है लेकिन मैं आपको कहूंगा कि ये बाते दुनिया कितनी पुरानी है वो आप आपके उधार के उपर कोई फरक नहीं डालता आपके स्वर्ग और नर्ग जाने का कोई प्रभाव नहीं पड़ता मोक्ष प्राप्त करना और नर्ग प्राप्त करने के उपर कोई असर नहीं पड़ता है असर पड़ता क्या है कि आपके जिंदेगी का जो मुख्य सवाल है म मैं क्यों आया, मुझे ऐसा क्यों जीना है, मैं कहां जा रहा हूँ, origin, meaning, morality, destiny, शुरुवात, जिन्दगी का मकसद, नैतिकता और समापती, ये क्या है, ये सिर्फ Christianity में आपको जवाब मिलेगा, तो उसके ओपर फूकस कीजिए, दो अलग-अलग divided topic हैं, इसके ओपर आप Ken Ham को पढ़ सकते हैं, या फिर दूसरे scholars को पढ़ सकते हैं, तो आपको थोड़ा बहुत idea मिलेगा, फिलिप संस पूछते हैं, क्या Bible Dinosaur के बारे में बताती है, Bible Dinosaur के बारे में कम, और इंसानों के बारे में ज्यादा बताती है, आपके बारे में बताती है, मेरे बारे में बतात आपको कोट कर सकता हूँ जोब के किताब से पर समय उसमें हम ना बिताते हुए हम आगे चलते हैं और कोशिश करते हैं उन सवालों पर जिसका प्रवाव हमारे आत्मिक जीवन पर पढ़ता हूँ अच्छु शर्मा पूछते हैं भाई यहोवा ने कहा my name is I am and Jesus also said that he is I am please explain बहुत बढ़िया point है क्योंकि एक यहूदी को पता है कि जबी भी साम इंग्लिश में I am लिखा है जब यहूदी कल्चर में यदि कोई कहता है I am वो सीधा सीधा यह कह रहे है कि मैं वही यहोवा हूँ टेस्टमेंट का तब जाकर यहूदियों ने अच्छे से समझ लिया और वो पत्थर उठाकर कई बार येश्य मसी को मारने के लिए चले गए क्योंकि येश्य मसी मनुश्य होकर तुम किस प्रकार अपने आपको यहोवा के तुलना में रख सकते हो कहकर यहूदी लोग उनक लेकिन यहूदियों का दिमाग इतना कैद हो चुका था उनके ही सोच में कि वो इस बात को भरोसा नहीं कर रहे थे कि यहूद शरीरिक रूप में जन्म लिया है वही चीज़ जम यहना के किताब पहला ध्या पहला वचन में देखते है आदी में वचन था वचन याखवे के कह रहे हैं कि खुदा मैं हूँ जेविर टोपो एक अच्छा सवाल है कल मुंबई में जो है डिबेट में हम अटेंड कर रहे थे ट्रिनिटी वर्सेस वननेस और वहां पर भी यही पॉइंट को लेकर आया जा रहा था कि कलीशिया कैथलिक चर्च ने और कॉंसिल आफ नाइ जेविर भाई उनको यह नहीं पता है कि बाइबल को कैसे पढ़ना है कुछ लोग कहते हैं कि बाइबल में यह ट्रिनिटी शब्द है ही नहीं और यह शब्द इस्तमाल करेंगे बेनेविलेंट गॉड अम्नी बेनेविलेंट मोनो थीजम इंकार्नेशन यह वर्ड्स आपको बाइबल में नहीं मिलेंगे तो जो शब्द बाइबल में नहीं मिलती है इसका मतलब यह नहीं है कि वो सिख्षा बाइबल में नहीं मिलती है जब हम बाइबल के सारे वचनों को एक साथ लेकर आते हैं बाइबल स्टेडी ऐसी होती है उत्पती से लेकर प्रकाशित वाक्य कि वचनों को जब साथ में हम लेकर आते हैं, उसका result और उसका जो निश्कर्ष निकलता है, उसके उपर doctrine बनती है, doctrine सिर्फ एक वचन से नहीं बनता है, एक वचन से पंथ कल्टिक doctrine बनती है, जब मैं पुराने नियम से उत्पति की किता 19 वा अध्याई में, या फिर उत्पति है, पवित्रात्मा है, और पिता है, पुत्र है और पवित्रात्मा है, तो ये Trinity, Church ने एर नहीं किया है, Bible के deduction से, यानि कि Bible से deductively आर्ग्यू करके निकाला गया है, कि Bible जब study की जाए, वो निसकर्षी रूप में Trinity को साबित करती है, otherwise योहना के किताब 17 अध्याई को आप कहीं पर भी explain नहीं कर सकते हैं, ये वचनों को explain नहीं कर सकते हैं, जहां पर ये श्मसी पानी में, आवाज उपर से आ रही है, और पवित्रात्मा कबूतर के रूप में उतर करा रहे हैं, योन्ना के किता पहला दिया है, ये सारे वचन Trinity के आधार पर ही explain किया जा सकता है, उसके अलावा explain आप नहीं कर सकते हैं, तो जो यो लोग कहे रहें कि Council of Nicaea, उनको पता नहीं, Council of Nicaea में क्या हुआ, जाकर Google में free में मिल जाएगा, इस Council of Nicaea को पढ़ लीजे, केवल मुसल्मानों के argument को दौराने से अच्छा, ये बैतर होगा, free है ये इंटरनेट, हार्दी गैमिट पूछते हैं, परमेश्वर जब जिन्दा हुए, तब उनके शरीर में खून, बलड था की नहीं, इसका सीरा जवाब आपको मिल जाएगा, जब ये शुमसी, थौमस से बात करे थे, मैं वच्छन बताता हूँ, आपको ये वच्छन मिलेगा, लुका की किताब 24, लुका की किताब 24 वा अध्याए, 39 वच्छन में, आप पढ़के देखिए, मैं पढ़के दिखाना चाहूँगा, आज मैं सिर्फ वच्छनों को कोट ही नहीं करना चाहूँगा, पढ़ना भी चाहूँगा, लुका की किताब 24 वा अध्याए, लुका के किताब 24 वा अध्याए, 49 वच्छन में पढ़ते हैं, 24, 49, चलिए, ये रहा वच्छन, उसने उनसे कहा, क्यों घपराते हो, और तुम्हारे मन में, क्यों संधे उठते हैं, 38 वच्छन पढ़ा मैंने, मेरे हाथ और मेरे पावों को देखो, मैं वही हूँ, मुझे चूख कर देखो, क्योंकि आत्मा के हड़ी, मास नहीं होता, बाइबल पढ़ने पर मिल जाते हैं, तो इसलिए मैं एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ, मेरे प्रिय भाई बेनों को, आप करुपा करके थोड़ा बाइबल पढ़ने में समय बिताएंगे, तो बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि बाइबल में हर एक सवालों का जवाब ह है, God bless you, 100 से भी अधिक लोग हमारे साथ जुड़े हैं, प्रबो आप सभी को आशिश करें, करेंगे, और कैसे माने, बाइबल ही परमेशल का वचन है, तो इसके उपर हम डिसकस करने वाले हैं, चलिए आगे चलते हैं, का रास्ता, इसके उपर अगर गलत सिक्षाएं जा रही हैं, तो उसका लिस्या से बाहर निकलना आपके लिए बहुत अच्छा है, यदि माइनर, माइनर डॉक्ट्रिनल इश्यूस हैं, तो वहाँ पर आप अपने पास्टर के साथ बैठ कर आप डिसकस कर सकते हैं, अगर आ आगे और कुछ और कमेंट से मैं देखता हूँ, शेर करना भी एक सही तरीके का कार्य है, उसको हम ऐसे नहीं कि जाकर येश्यूस तुमसे प्यार करता है, तो मानू नहीं तो नरक पे चले जाओगे, कुछ लोग हैं वो जाके डारेकली बोलते कि तुम्हारा बगवान तुमको नरक में डाल देगा, येश्यूस सू समाचर बाटने के तरीके होते हैं, किस प्रकर येश्यूस ने सू समाचर बाटा, जाइए बाइबल पढ़िये, जब एक स्त्री कुए में पानी निकाल रही थी, वो स्त्री से येश्यूस ने कैसे बात किया, निकोदेमिस से येश्यूस ने कैसे बात किया, पॉल ने कैसे बात किय पत्रस ने कैसे बात किया, यह सारे चीजों को आपको देखना है, उनको जाकर अटैक करने की रूप में अगर हम बात करेंगे, तो बिल्कुल वो चिडेंगे, हमको उनको सवाल पूछना है कि भाईजान, यह वचन का अर्थ क्या है, यह आयतों का मतलब क्या है, मैं जब मुस के साथ डील कर रहे है, वो चिडेंगे इसलिए, क्योंकि जिस प्रकार आपका अनंतकाल का कार्या उस बात में जुड़ा हुआ है, उसी बात में उनका अनंतकाल भी जुड़ा हुआ है, तो कोई रिस्क लेना नहीं चाहेगा, तो बहुत ही सावधानी से और प्रेम से आपक अन्य बाश्या सेतान से आता है, और अन्य बाश्या सीखने के वाद बोल सकता है, क्या अन्य बाश्या बोलने के लिए सीखना चाहिए, अन्य बाश्या को सीखना नहीं चाहिए, अगर कोई सीख कर अन्य बाश्या बोल रहा है, कोई कह रहा है तो उसको रिपीट कर रहा है, वो गलत है आत्मिक रूप मर पवित्र आत्मा वो वर्दान देंगे जो भी हैं आप पूछने हैं एक सवाल पूछिए प्लीस टॉक्टू मी करके मत कहिए क्योंकि मैं इंडिविजुली नहीं बात कर सकता हूँ चैट पे सवाल पूछिए और मैं एंसर करने की कोशिश करूँगा प्रदीब कहते हैं फ्रैंसेज बाई यूटूब में एक नया लड़का आया है जो आपका जूटा कहता है मैं चाहता हूँ उसके बारे में एक वीडियो बनाए जवाब दीजे प्रदीब.. मैं आपको यह नहीं बाकी सारे लोगों को भी कहता हूँ जो हमेशा हमको शेर करते रहते हैं यह他们 का जवाबrement जाननय है कि हर किसी जवाब देते नहीं जिस प्रकार ये शुमसी को सूली के समय पर हेरत के स्लामने और पिलत उसके सामने लेकर गया्या है कहां कहां ये शुमसी ने जवाब दिया, ये आपको पढ़ना है, हमको हर किसे को जवाब देने की ज़रूत नहीं है, ऐसे एक नहीं, बहुत सारे लोग यूटुब पर हैं, क्योंकि उनको फेमस होना है, तो क्या करना है, फ्रांसिस के वीडियो को एंसर करो, एंसर नहीं, बस प्ले करो, और एंसर करने का नाटक करो, और गालियां दो, उनका पिक्चर लगा दो, फ्रांसिस का, तो ब्रैंडिंग हो गई, चैनल फेमस हो गया, हाँ, कोई तो आया है, फ्रांसिस को जवाब देने के लिए, तो सुनेंगे करके, लोग हिंदू लोग वहाँ पर चले जा आजाएंगे, दो महिने में गायब हो जाएंगे, तीन महिने में गायब हो जाएंगे, उनके उपर फोकस ने करेंगे, क्यों हमारे पास और भी अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं करने के लिए, हर किसी के उपर ने, अगर आप चाते हैं, उनका जवाब आप दे सकते हैं, तो आ पीचे ही रहेंगे, Francis भाई नेता नहीं है, और contractor नहीं है, आप मेरे उपर निरबर होना भी कहीं न कहीं, ये गलत सिक्षा की हो जा रहा है, कि आपको हर बात के लिए मेरी explanation की जरूत होगी, सीखिए, शुरुवात में आपको जरूत पढ़नी चाहिए, सेव को की, उनकी guidance की ज साथ रहना गलत हो सकता है, मैं पंत नहीं बना रहा हूँ, फिलाल के लिए, राहुल पूछते हैं, पुराने नियम में उद्धार था या नहीं, बिल्कुल पुराने नियम में उद्धार था, लेकिन उद्धार का जो format है, वो अलग है, अगर आप उस उद्धार के बारे मे लिखा है, तो आपको पता चलेगा, चलिए कुछ और कमेंट क्यों चलते हैं, हमारा समय अल्मोस्ट हो चुका है, बीच में 10 मिनिट का हमारा इंटरप्शन था, तो वो इंटरप्शन के लिए, मैं थोड़ा सा continue करूँगा, तो दिखत नहीं है, अनिमेश करके एक भाई हैं, वो पूछते हैं, कुछ चर्चेस में, अगर आप चाहते हैं कि आपका नाम मैं नहीं लूँँ, प्रॉब्लम आएगा तो बता दीजे, नाम नहीं लूँँगा, कुछ चर्चेस में ऐसी सिक्षा है, यदि कोई उस चर्च को छोड़ कर किसी दूसरे चर्च में जाता है, तो पहले वाले चर्च के लोग उसे बात करना बंद क्यों कर देते हैं, क्योंकि वो कलीशिया में नहीं है, वो संगती में नहीं है, वो business commercial center में है, और business team के जैसे attitude बना के रखे हैं, behavior बना के रखे हैं, कि तुम हमारी team से चलेगा है, तो अब मुई नहीं दिखाना, जलो निकल जाओ, मुई नहीं दिखाना, बाइबल हमको संगती के बारे में कहती है, यदि वहाँ पर गलती भी हो जाए, तो कलीशिया के लोग बैट कर समझाना चाहिए, यही संगती होती है, और इसी संगती के बारे में, पॉल बार-बार कहते हैं, एक दूसरों को तुम संभालो, पॉल क्या कहते हैं अपने प्रत्रों में, तुम एक दूसरों को संभालो, लेकिन कलीशिया एक दूसरे को संभालने को छोड़ कर, कलीशिया चोड़के गया, तो इन्सान को दबा रहा है اور रोक कर रख रहा है, यह हमको हर कहीं देखने मिलता है, तो कुछ नई बात नहीं है, प्राथना कीजिए और कलीसिया छोडने से पहले निरने लीजिए, कि आपका निरने, वो सही है उस कलीसिया को छोडने के लिए, संतोष पूछने हैं मुसल्मानों की बीच में सेवा करना है तो कैसे करना है तो जैसे मैंने पहले बताया था कि आपको उनके बारे में थोड़ा बहुत जानना ज़रूरी है उस जानका रिग लिए हमारे यूटूब चैनल में जाईए ट्रूथ रिविल्ड इसदारे हाग ये जो वीडियो है पांच वीडियो सीरीज उसको आप देखिए उसके डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है वो पीडियाफ को डाउनलूड कीजिए उनके बारे में आप पढ़ सकते हैं जानिये आपको मदद मिलेगे उनसे बात करने के लाए ठोड़ा सा स्टड़ी कीजिए क्योंकि बाइबल को प्रस्तूत करने वाले आपको बाइबल का नॉलेज होना बहुत जरूरी है अभिशेक मसी आपने जो कैतलिक चर्च में मरियम के बारे में पूछा है बाइबल इसको मूर्ती पूझा कहती है और बिल्कुल गलत है रोहित साल भी पूछते हैं क्या जहां प्रॉस्परेटी को लेकर प्रीचिंग होती हो वहाँ हमें अब्जेक्शन लेना चाहिए बिल्कुल क्योंकि ये लोग मसीहत का एक गलत पिक्चर लोगों को दिखा रहे हैं कि तुम मसी के पास आओगे तो तुमको गाडिया मिलेगी किरन सेगल नाम का एक व्यक्ती जिसका यूटूब पेज को अब जब देखते हैं वो कह रहे हैं कि मेरे आत्मिक बच्चे मुझे क्रेटा दे रहे हैं गाड़ी का नाम है यूंडा या हॉंडा क्रेटा है वो मुझे नहीं पता है और कह रहे हैं कि जैगवार मिला पाचवी चटी गाड़ी कहां से आ रही है बिजनस करके खरीदो यार लोगों को लूटना बंद करो जहां प्रॉस्पेरिटी प्रीचिंग हो रही है आप देखते हो उस प्रॉस्पेरिटी प्रीचिंग की कलीसिया में लोग इसी आशा में बैटे हैं कि मैं एक दिन मैं अमीर रॉलेक्स की गडियां दिखा रहे हैं, उपर से उड़ रहे हैं, खुद के पैसे से कीजिए, क्यों कलीशिया के पैसे से कर रहे हैं, और करने के बाद ये भी कहते हैं, कि तुम बोएंगे तो तुम्हें मिलेगा, पास्टर मोनिश इसके उपर अच्छे से वीडियो बना रहे हैं, हमारे G original चैनल पर, सारे उन वचनों को लेकर आ रहे हैं, और expose कर रहे हैं, कि जूटे प्रचारक, prosperity preachers, किस प्रकार वचनों को miscote करें, आपका जो सवाल था, क्या हम objection उठा सकते हैं, ऐसा नहीं कि आपको खड़े हो जाना है, किस ने बोला तुमको प्रचार करने के ल वचनों को लेकर जाएं, और बोलिए कि भाई, ये वचन में ऐसा लिखा है, आप ऐसा प्रचार कर रहे हो, थोड़ा मुझे समझाए, तो वहाँ पर एक अच्छा dialogue आप उनके साथ कर सकते हो, अगर वो करने के लिए ready है, mostly नहीं करेंगे, लेकिन आपको कोशिश करना है, त उस कली से हमें आपको continue करना है, या नहीं करना है, क्योंकि ये कली सियां ये सिक्षा देती है, आशिश हो, तुम मसी हो, गरीब हो, तो तुम पापी हो, ये मेसेज लोगों के बीच में जाता है, कितने दिल, कितने घर, दर्द के साथ सो रहेंगी, हमने ऐसा क्या पाप किया कि हमको परमेशोर आशिश नहीं कर रहा है, और सेवक इसी बात को फाइदा में बना लेता है, घुमा कर कर देता है, कि तुम्हारे जीवन में कुछ तो ऐसा पाप है, जिसके वज़े से आशिश नहीं आ रहा है, नॉन्सेंस, गरीब लाजर, गरीब ही मरा, लेकिन को हम देखते हैं, और उसके बाद इस लाइव स्ट्रीम को हम एंड करते हैं, रुपेश एक आईडी है, वो कहते हैं, किसी के अंदर डेमानिक स्पिरिट है, और वो उसको कुछ नुकसान नहीं पहुचाती है, लेकिन दूसरों के लिए नुकसान दायक है, हम कैसे बिना बत बताए, उसको निकाल सकते हैं, उसको बिना बताए, येश्यमसी के नाम से, येश्यमसी के नाम में अथारिटी है, और येश्यमसी के नाम के उस अथारिटी में, आप प्रात्ना कीजिए, वो निकल जाएगा, विश्वास रखिए, और परमेश्वर आज भी चमतकार करता ह तिग्गा अलिजान पूछते हैं ब्रदर क्या बाइबल पृत्वी को फ्लैट की तरह बताती है बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं ये वही लोग हैं जो सिर्फ इंटरनेट के नॉंसेंस को उटा कर लेकर आते हैं बाइबल जो है अर्थ को फ्लैट नहीं बताती है इस बात को मानता था कि Earth flat है लेकिन Bible शुरुवात के दिनों में से यही कहता आ रहा है कि Bible Earth flat नहीं है वो spherical in shape है और वेद वाले और मुसल्मान वाले आज जाग रहे हैं और यह बता नहीं कोशिश कर रहे हैं कि उनके किताब भी यही कह रही है forged version को लेकर आकर वो बता रहे हैं लेकिन Bible सदियों पहले यह बात को कह चुकी है जब science भी उतना advanced नहीं था यह पृत्वी flat नहीं है एक सेवक ने कहा या तो उनको science नहीं पता या तो उनको Christianity नहीं पता या तो दोनों नहीं पता क्योंकि जिस व्यक्ति को science पता है वो यह नहीं कहेगा कि Christianity में unscientific चीज़े है और जो करती Christianity को जानता है वो यह नहीं कहेगा कि Christianity science के खिलाफ है जो दोनों नहीं जानता है वो यही कहेगा कि science Christianity के खिलाफ है और अर्थ चप्टी है, goal है, यह है इस argument को लेकर आएगा, goal है वैसे spherical in shape Paul Saino पूछ से है, is it true one safe, always safe doctrine इसको मैं personally believe नहीं करता हूँ so I don't believe in this Jimmy Masi पूछ से है, is pastor a gift और an office, pastor जो है एक responsibility है, it is neither a gift, it is not an office अब किस context में office बोल रहे हैं, वो मैं समझने पा रहा हूँ, pastor जो है एक calling है, एक responsibility है Kalisia का, office किसको कहा जाता है, prophetic office कहा जा सकता है, वो prophetic office जो है finish हो चुका है, तो ऐसा pastoral office के बारे में कहते हैं, तो कही ना कही हमको शुरू करना पड़ेगा, और उसको continue करना पड़ेगा, so there is nothing as such तो, I think हमारा समय हो चुका है, तो चलिए हम इस live program को हम end करते हैं, और एक और live program में आपसे मिलेंगे, लेकिन उसके पहले कुछ comments आ रहे हैं, उनको मैं देखकर समात करूँगा सीमोन सिंग कहते हैं, मुहमत की भविश्यवानी Bible में तो नहीं है, लेकिन Muslim भाई लोग, Muslim भाई लोग, भाई लोग, क्यों कहते हैं, मुहमत के बारे में Bible में लिखा है, वो इसी लिए argument में आपको बताता हूँ क्या है, argument ये है कुरान अल्ला के तरफ से है मैं उस कुरान के आयत को निकल लेता हूँ, एक बार ये जो कुरान की आयत हैं, उनका मानना है कि कुरान जो है खुदा की ओर से, खुदा से mistake नहीं होती, कुरान में गलत बाते नहीं लिखी होंगी, तो इसलिए वो क्या कहते हैं, कुरान के आधार पर वो बाइबल में जबर्दस्ति उनको डूनना पड़ेगा, क्योंकि उनके पास कोई और रास्ता नहीं, क्योंकि कुरान कहता है वो आयत में डूनने की कोशिश कर रहा हूँ, वो आयत में ये लिखा है कि उस नभी के बारे में वो उन किताबों में पाएंगे मैं उस वच्चन उस आयत को निकलने की कोशिश कर रहा हूँ, आप बने रही है मेरे साथ मैं उसी वेबसाइट में जा रहा हूँ, जो क्रिस्चियनिटी के खिलाफ आर्टिकल्स लिखते हैं ओके मैं उस वच्चन को आयत को ढूनने की कोशिश कर रहा हूँ ओके अनलेटर्ड ठीक है वो आयत मुझे मिलने रही है I think मिल गई है सूरा साथवा अध्याय, सूरा चैप्टर सेवन सूरा चैप्टर सेवन कुरान में सूरा चैप्टर रवन, सुरतल राफ, सुरतल राफ, सुरेल राफ जैसे प्रनांस करेंगे इसको उसमें आयत नंबर 157 आयत नंबर 157 में देखे क्या लिखा है मैं यूसुफ अली का ट्रांसलेशन पढ़ रहा हूँ, कुछ लोग कहेंगे यूसुफ अली का मत पढ़ो ठीक है मैं पिक्ताल का ट्रांसलेशन पढ़ रहा हूँ तो यहाँ पर कुरान के साथवे अध्याय में आयत नंबर यानि वच्चन नंबर 157 में लिखा है कि वो नभी के बारे में वो उनके किताबों में पाएंगे किसमें तोरा और इंजिल में तो यहाँ पर मुसल्मानों का डाइलेमा क्या है कि कुरान ने तो कह दिया कि मुहमत की भविश्यवानी या मुहमत के बारे में तोरा में और इंजिल में लिखी होगी तो कुरान तो गलत नहीं हो सकती है तो किसी भी हालत में हमको उसको फाइंड आउट करना ही है किसी भी हालत में उनको पहचानना है दून के निकालना है मोहमद का नाम तो इसी कोशिश के साथ यही से शुरू होती है कि बाइबल में मोहमद को दून के निकालना है लेकिन उस समय में भी और आज भी लोग लगातर मोहमद को बाइबल में दूनने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन मुहम्मद को बाइबल में किसी नहीं पाया है और इसके ओपर डीटेल वीडियो हमने बनाया है, व्यवस्त अभिवरनाटराद्या, इहशाय के किताब, ये साईय के किताब, ऐसे सारे वचनों के ओपर जो claim को base करते हैं, कि मुहमद की भविश्यवानी बाइबल में वो सारे सवालों का जवाब हमने हमारे यूटूब चैनल पर अप्लोड किया है उसे जाकर देखिए बाइबल कहीं पर भी मुहमद की भविश्यवानी नहीं करती है अगर बाइबल भविश्यवानी करती है तो वो जूटे भविश दक्ता के बारे में करती है आप मुसल्मानों के लिए प्रॉब्लम एक है यदि कुरान सही है तो मुहमत का नाम बाइबल में मिलना चाहिए बाइबल को जब हम पढ़ते हैं मुहमत का नाम नहीं मिलता है इसका मतलब कुरान गलत है इसलाम गलत है और यहाँ पर मुसल्मान लोग और जाकिरनायक एक कदम नहीं, दस कदम आगे चले जाते हैं कुरान से भी स्मार्ट बनते है कुरान कहता है कि तोरा और इंजिल मुसा ने जो पहले पांच किताबे लिखी वो इंजिल मतलब गॉस्पल यह दो किताबों के बारे में का है लेकिन हमारे मुसल्मान भाई क्या करेंगे यशाय में जाकर डूंडेंगे सॉंग्स ओफ सॉलोमोन में स्रेश्टी गीत है तेंगे हिंदी में बोलते हैं स्रेश्टी गीत में जाकर डूंडेंगे नीती वचन में जाके डूंडेंगे और काफी जारे अध्यायों में जो है मुहमत की बविश्यवानी डूंडेंगे कुरान से भी थोड़ा स्मार्ट ये लोग बन जाते हैं कभी-कभी प्राथना कर सकते हैं इनके लिए चलिए मेरे प्रिय भाई बहुत समय हो चुका है हम इस लाइव प्रोग्राम को समाप्त करते हैं और एक और लाइव प्रोग्राम में आप से जुडेंगे लगातर हमारे मिनिस्ट्री के लिए ग्लोरी अपॉलिजेटिक्स के लिए प्रात्ना करते रहे हैं और आपका सपोर्ट हमारे लिए बहुत जरूरी है एक बार दोबारा मैं रिपीट करना चाहूँगा कि हमारा लाइव स्ट्रीम यूटूब पर गलत स्ट्राइक के कारण डिसेबल किया गया है हमने अपील फाइल की है यूटूब सर कोई response के लिए हम इंतजार कर रहे हैं और वो response positive आने के लिए आप परात्ना कीज़े क्योंकि हमारे जिस वीडियो को take down किया है वो वीडियो में कोई भी violent, harmful, metadata, spam, misleading, sexual content, violence ऐसे कोई भी जो community guideline की points होती है वो नहीं है क्योंकि जब भी हम वीडियो बनाते हैं ये सारे guidelines को दिमाग में रखके बनाते हैं तो YouTube इसको शायद से review करेंगे और परमेशुर की मर्जी हो तो हम वापस से live stream को YouTube पर करेंगे अगर नहीं भी हो तो कोई दिक्कत ने परमेशुर महान है उनकी सेवा कभी भी ने रुखेगी उनकी महीमा कभी भी ने रुखेगी हम लगातार उनका सेवा अलग-अलग platform में करेंगे Facebook में करेंगे आप क्या साहता कर सकते हैं आप ये कर सकते हैं जब हम वीडियो upload करते हैं उस समय उसे download कर लिजे अपना YouTube चैनल पर उसको upload कर लिजे हमारे वीडियो को like जरूर कर जिए क्योंकि जब like आप करते हैं तो positive ratings वीडियो की बढ़ती हैं तो कितने भी गलत strike आएं तो गलत strike जो है वो neutralize हो जाता है ज़्यादा share करने पर subscribe करने पर भी जो है channel की rating बहुत अच्छी होती है तो आप इतना help हमें कर सकते हैं और उससे भी बढ़िया help आप ये कर सकते हैं प्राथना हमारे लिए हमेशा करते रहिए चले एक छोटा से प्राथना के द्वारा इस live program को हम end करते हैं है परमेश और हम आपको धन्यवाद करते हैं ये शाम के समय आपको कोटी कोटी धन्यवाद देते हैं कि आप हमें एक साथ जोड़ें भारत के कहीं इलाकों में से और भारत के बाहर के कहीं इलाकों से नेपाल से और UAE में से कुछ लोग हमारे साथ जोड़े थे प्रभु इन सभी को एक साथ जोड़ने के लिए मैं धन्यवाद कहता हूँ, क्योंकि आपका प्रेम हमें जोडता है, आपके वचनों में रोशनी है, आपके वचन के रोशनी से एक साधारन व्यक्ति जो है, जोती पाताई करके हम भजन सहीता में पढ़ते हैं, हाँ प्रबू, ऐसा महान वचन को समझने के लिए आप ऐसे प् संदगी में emotions वचन दुनिया में उनको एक स्तिर जगा देने के लिए मैं प्राथना करता हूं पवित्रात्मा उनके साथ रहे उनकी अगवाई कीजिए सारा आधर गौरों महिमा आप ही को मिले येश्यु मसी के नाम से मांगता हूं इता आमेन आमेन एक और भाद धन्यवाद मेरे प्रिय भाई बैनों जुडने के लिए प्रभव आपको आशिश करे हमारे फेस्बुक पेज को लाइक कीजिए शेर कीजिए फॉलो कीजिए और यूटुब चानल को सब्सक्राइब कीजिए और लगातार ग्लोरिय अपॉलजेटिक्स को अपने व्यक्तिकत रूप में बिना भुले परमेश्वर के समुख में याद करते रहें गाद ब्लिस यो गुद नाइट